ये अव्यक्त इशारे, मधुरता का गुण धारण कर मधुसूदन का नाम बाला करो। नंबर 26, जीवन में सरलता व मधुरता का गुण तभी आएगा जब आपकी स्थिति स्तुति के आधार पर ना हो। स्तुति और निंदा दो शब्द है। जैसे कर्म करते हो अगर उनके फल की इच्छा व लोभ रहता है तो स्थिति एक रस नहीं रह सकती। कईयों की स्थिति का आधार स्तुति है। स्तुति होती है तो स्थिति अच्छी रहती है, अगर निंदा होती है तो धनी को भूल निधन के बन जाते हैं। इसलिए स्तुति के आधार पर स्थिति नहीं रखना।